तो आपको कर रहे थे मांदो कि अगर हम पहले की बात करें तो रिसेल होता था रेंटल होता था पर 2015 के बाद CP करके concept आ गया या प्रीसेल में ज्यादा लोग होने लगे चैनल पार्टनर एजेंट ब्रोकर अभी चैनल पार्टनर है ना तो अभी एकदम से क्या हम स्विच मार के प्रीसेल में मैं घुज जाओं पुराना छोड़ दूँ या क्या करना चाहिए और कैसे कम पैसे में ज्यादा फाइदा कमाए जो कर रहे थे उसके साथ-साथ अपने सारे resources का best use करके कैसे ज्यादा पैसा कमाए कमाना है तो यस लिखो फिर ये वीडियो बनाएंगे और ये वीडियो लास्ट तक जरूर सुनना मेरा हर वीडियो में कहीं न कहीं क्या मैं दे दूंगा पता नहीं तो उसको सुना करो स्किप करके जाओगे ना तो मज़ा नहीं आएगा खाली फोकर फिर मत ही देखो अगर ऐसा लगता है तो यार ये बिजनस के वीडियो ये कोई टाइम पास इंटर्टेंट में नहीं गाना है जल्दी जल्दी बोरिंग रहे तब भी सुनो मेने मुद्दा तो ये एकी पैसा बहुत गुस्ता है ये पूरा एकदम जुआ टाइप का है गैमलिंग है पाच लग डाला आप उनने कैमपेंड रन किया डिस्टल मार्केटिंग इतना लीड देंगे दोसों देंगे उसमें से ये होगा बनी तो बनी नहीं तो अब्दुल गनी हो गया तो हो गया नहीं तो बैटो पर आप उन जो पहले से थे उनका फाइदा क्या है सारा डेटा आपके पास है वो डेटा पर ही जो प्राइमरी सेल में आते हैं उनी को घुमाओ फर्स सेल के लिए ठीक है जो रिसेल के लिए आप उनने लिस्टिंग किये थी एक घर बेशना है हम ऐसे दंदे में थे रेंट करते थे रिसेल सेकेंडरी में थे अब वही लिड को प्राइमरी सेल में टैप करो आपको गजब का अन्वह आएगा क्योंकि यह लोग को प्राइमरी सेल वालों ने पकड़ा नहीं है वो मार्केट को उन्होंने क्लिक नहीं किया है यह आये थे रिसेल लेने तो यह अपने पास है उसमें तो एक एक लीड जो है ना वो डिश्टल होके रहे वालों ने दस-दस को बाट रखी है बात ही गला काट कॉम्टिशन है यहाँ पर मस्ट मैं लीड निकाल रहा हूँ मैं बोलोंगा नो प्रॉब्लम जितना है उतना दिखाऊंगा मेरे पास लीड है फिर मैं बोलोंगा सर क्यों को ऐसी वज़ा आपको आपकी मन पसंद की चीज मिल जाए आपको प्राइस कम मिले फ्लैक्सिबल पेमेंट के ऑप्शन मिले खाली दस परसंद मिलके फर्स्ट आप मैं आपको 100% बोलता हूँ अगर कोई यहां तक गया है तो वो टाइम पस करने नहीं गया है वो लेगा एक तो प्रॉपर्टी लेने वाला था रिसेल में मन मुताबिक मिलता नहीं है मिलता है तो कुछ भी भाव बोलते हैं अंसंद और फिर पुराना हो गया इधर ख्रैक आ यहां पर यह सोसाइडी में चाहिए बचा यही फॉल्टी पीज भले ना फिर वो जवर्दस्ती लेने से तो अच्छा है ना यह तो थोड़ा सा बताओ प्राइमरी सेल के फाइदे क्या है खाली दस टक्का लेके और आराम से पेमेंट करने का है अगर किसी को टूब एच के लेना है पाँच लाग दस लाग में आराम से टूब एच के लेके आता है और कैसा रहता है फोर सेविंग हो जाती है एक बारवंदा ले लेता है तो करी देता है कहीं से खीच-खाच के तान के पेमेंट या तो इंकम बढ़ाएगा या मेनच ज्यादा करेगा कुछ ना करके खर्चे कम करके पेमेंट करी देता है तो मैंने अभी एक दोस्त आया था मेरे टूबलेट कैसे की जली तो वो बोला कि यार मैंने तो एओपी साइन कर ली है तू तो यार मेरे ऐसा था मैं ज्यादा प्राइमरी में नहीं करता हूं आप लोगो बता दू तो बोला नहीं जो लीड आई है दो टेली कालर को लगाता हूं नहीं को कॉल करते रहती है थोड़ा सा बताती है कि क्या फाइदा है अंडर कंस्ट्रेक्शन लेने भी कोई बुरा ही नहीं है और जो फिर किसी को जलती चाहिए तो छे महीने में पजिशन है वैसे वी दो तीन महीने इदर प अपना फैमली है आप लोग उनको कितना जल्दी बता हूं किसी बंदे का दोवी बिकने लग जाए वही एक्जिस्टिंग डेटा में से जो कि आज तक वैस था आपने जैसे यह अंडर कंस्ट्रेक्शन काम बात ही नहीं करते थे आप उन नहीं मैं प्राइमरी सेल्में नही इनको बोलो जो साइट पर गया कि उनके कोई कामका नहीं है उनका प्रोजेक्ट अभी कम्लिट हो गया समझे शापूर जी पालन जी ने एक प्रोजेक्ट डाला अभी वो सोट आउट हो गया प्रोजेक्ट बट वो जितने अभी आये थे 10,000 लीड लिया 500 लोग ने 9,500 तो ह काल किया ऐसी 20 लीड निकाली समझे रोज 200 काल कर सकते 10 दो दिन में एक लीड अगर 20 में से एक भी कनवर्ट कर ले गए आप उन तो सोचो कितना पैसा है 5-6 booking कहीं नहीं गई है तो मुपत का पैसा मतलब बिना खर्चा पैसा ही पैसा तो यह तरीके अभी अपना होगे तो मह कराओ उनको इंसेंटी दो आटोमेटी काम करते हो लो कि भाई बुक करो के 3000 एक booking पे मिलेगा पांच जार एक booking में मिलेगा दो टक्का मिलेगा तीन टक्का मिलेगा तो अपने आप एक गंटा पहले आके कॉल करेंगे अच्छा इंसेंटी इसमें भी मिलता है क्योंकि इसमें को बस इन्वाइस देने का और चार टक्का पाश टक्का तक लोग स्लैब में दे रहें ब्रोकरेज तो यह क्या बैठे हो जाल्दी से जल्दी उतर अभी दीरे दीरे शिप्ट करो मैंने में डिसीजन ले दिया है कि 80% तो अपना एक्जिस्टिंग बीजनेस उससे आएगा 20 20% आप उन प्राइमरी से भी करेंगे जब तक आप डिसाइड नहीं करोगे तो कभी नहीं होने वाला है आप डिसाइड करो हो जाएगा थोड़े बहुत चैलेंजेस आएंगे लेकिन आप फिक्स कर लोगे इतना मुश्किल काम आपने पहले कर लिया है तो यह तो कुछ नह मुदध कर पहले मुद आप एफ बत ब Tyl-वच्किल कर लोड़े ली वह तो कि विल तो कि बुद आपने शेड़ें आपने दो कि आप पने दि कर दो कर ले झारा सक एपने दो कुछ बदा又 कि एयामारा है झाल झाल